क्लास फस्ट की साइन्स का लेसन नमबर सेविन के फिलिंद अवलेंग्स है और मैंने टिक दा करेक्ट उस वाले पार्ट में करवा दिया है अब हम पढ़ेंगे क्या फिलिंद अवलेंग्स we need food to जो हमें भोजन की आशकता होती है किसलिए होती है गिरू ब्रद्धी के लिए हमें भोजन की आशकता पड़ती है milk, दूध, इज मीस है cold मीस कहलाता a मीस, a complete मीस, संपूर food मीस होता है भोजन जो दूध है वो क्या कहलाता है एक संपूर भोजन कहलाता है we मीस हम get मीस प्राप्त करते cereals मीस अनाज end मीस और pulses मीस दालें from मीस से plants मीस पौध़ तो हम पौध़ों से क्या प्राप्त करते है cereal अनाज और दालें प्राप्त करते है आपका fourth number का आ जाएगा we get eggs and milk from animals we मीस हम get मीस प्राप्त करते egg मीस अन्डा end मीस और milk मीस दूध from मीस से animals मीस जानवर जानवरों से हम दूध और अन्डा प्राप्त करते है we should we मीस हमें should मीस चाहिए eat मीस खाना healthy मीस स्वास्थ food मीस होता है हमें healthy food मतलब हमें healthy food ही खाना चाहिए अब आते हैं आप लोगों के ये इसमें लिखना है वी गेट दा फॉलोविंग फूड आइटम फ्रॉम प्लांट्स हम ये फूड आइटम है जो पौधों से प्राप्त करते हैं उनके सामने हमें पी राइट करना है और जो हम एनिमल से प्राप्त करते हैं उनके सामने हमें ए राइट करना है आपका मिल्क है उसके सामने आपको ने देखा ए बना है आपका यह मेज है यह प्लांट है तो मैंने पी फिल किया फिस है जो एनिमल्स है ए हुआ उसके सामने फिल और जो मीट है वो उसके सामने ए और यह पॉमग्रेनेट है इसे सामने पी और ये ब्रिंजल है इसके सामने P क्योंकि ये हमें किसे प्राप्त होते हैं प्लांट्स से, ये दोनों एनिमल्स से, ये प्लांट्स से और ये भी एनिमल्स से अब आते हैं इसके question answer पहला question है Why is food important for us? Why means क्यों? इस means है, food means भोजन important महत्तुपूर्ण for us हमारे लिए तो मैंने इसका answer लिखा है Because, क्योंकि इट्स ये gifts देता है असमीज हमें इनर्जी, उर्जा टू, प्ले, खेलने को स्टड़ी, अध्यन करने को वॉक चलने को और बात करने को Second वाला question है What food do we get from plants? तो हम पौधों से किस प्रकार का भोजन प्राप्त करते हैं तो इसका मैंने answer लिखा है Fruits, Vegetables, Cereals and Pulses Cereals की spelling है C-E-R-E-A-L-S ये spelling इसकी आपको समझ में आ रही होगी ये C बना है आपका तो ये हम किस से प्राप्त करते हैं? पौधों से फिर आपका थार वाला What food do we get from animals? What food? मतलब कौण सा भोजन? हम जानवरों से प्राप्त करते हैं तो इसका मैंने answer लिखा है Milk, Egg and Meat दूध, अंडा और मास हम animals से जानवरों से प्राप्त करते हैं आपका question है What is healthy food? Healthy food क्या है? तो आप लोग answer देखिए Food means भोजन, that means जो makes means बनाता Our means हमारा body means सरीर Strong means मजबूत And means और help means मदद करता Us means हमारी Two means को stay means ठहरने Healthy means स्वास्त Is means है Cold means कहलाता Healthy food Healthy food कहलाता है यह आप लोगों के question answer हो गए और इस lesson की exercise complete हो गई Thank you all Thank you all